क्वेश्चन है हमारे पास कि if A B length of A B three है centimetre, B C four centimetre are the length of two chords, जो कि कॉर्ड्स की लेंथ है दो, फिर ऑफ एन आर्क, आर्क के कॉर्ड्स की लेंथ है, then locate the centre of an arc. तो पहला स्टेप सबसे पहले हमारे पास क्या होगा, ड्रॉ एन आर्क। ये आर्क हमने ड्रॉ किया, कैसे, यहाँ पर हम जैसे ड्रॉ करते हैं, ये ड्रॉ कर दिया हमने एक आर्क। फिर वो क्या बोल रहा है कि ए बी तीन सेंटीमीटर का है और बी सी चार सेंटीमीटर का है। तो यहाँ मैं पॉइंट्स ले लेता हूँ, ये ए बी सी। तो ए बी कितने सेंटीमीटर का है मेरे पास, जो ए बी है वो तीन सेंटीमीटर का है और बी सी जो है वो चार सेंटीमीटर का है, क्वेश्चन में गिवन है। तो सेकंड स्टेप क्या किया हमने, लाइन ड्रॉ करिए, ड्रॉ ए बी जो हमने ये ड्रॉ किया equals to three centimetre and B C equals to four centimetre. ये दूसरा स्टेप हो गया हमारा। फिर हमारे पास क्या है कि अब हमें क्या करना है, इसके लिए सेंटर ऑफ पॉइंट फाइंड करने के लिए ए बी और बी सी के उसमें दो राइट बाइसेक्टर्स को ड्रॉ करना पड़ेगा। तो ए बी का सेंटर पॉइंट जैसे मैं ये ले लेता हूँ यहाँ पर, बी सी का एक पॉइंट ले लेता हूँ यहाँ पर। अब मैं राइट बाइसेक्टर ड्रॉ करता हूँ, ये मैंने इसके लिए ड्रॉ कर दिया, ये मैंने इसके लिए ड्रॉ कर दिया, ठीक है। तो इसको मैंने नाम दे दिया एल एम का, इसको नाम दे दिया मैंने पी और क्यू का। अब ये जिस पॉइंट पे जाके मिलेंगे ना, जैसे इस पॉइंट पे जाके मिलेंगे, इस पॉइंट को मैंने किसका नाम दे दिया, ओ का। ये क्यू है और ये ओ है। तो तीसरा वो क्या होगा हमारे पास step, draw L M and P Q right bisector of A B and B C respectively. ये जो हमने किया वही इसमें पॉइंट में किया, ड्रॉ लाइन एक ड्रॉ करिए right bisector L M and P Q A B और बी सी के रिस्पेक्टिव से। एल एम और पी क्यू इंटरसेक्ट करेंगे किसी ना किसी एक पॉइंट पे, जैसे यहाँ तक तो था लेकिन ये यहाँ पर आके कहीं ना कहीं ओ पे मैच कर गए। अभी जो ओ है ना वही हमारा क्या है, आर्क का सेंटर है, वही आर्क का सेंटर कहलाएगा। तो फोर्थ पॉइंट हमारे पास क्या बनेगा, O is the required centre of an arc. O is the required centre of an arc, of an arc. Arc का नाम क्या है, ए बी सी।